Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि लिक्विड लिमिट जो टेस्ट होता है उसका Calculation कैसे करते हैं। तो बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखेंगे तो आप टेस्ट का Calculation करना सीख जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ये आपके सामने ओपन है, जो वाइट बोर्ड पे मैंने पूरा फॉर्मेट का जो है Calculation बनाया हुआ है। अब मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताता जाऊंगा कि इसका Calculation कैसे करते हैं। तो डिटर्मिनेशन नंबर है, इस तरीके का फॉर्मेट रहता है 1 2 3 4। फर्स्ट में दिया है पेनेट्रेशन इन एम एम, जो कि जब आप टेस्ट करते हैं तो कितना एम एम पेनेट्रेट हुआ वो है लिखा हुआ। सेकंड में कंटेनर नंबर है, थर्ड में है weight of container plus weight soil, fourth में है weight of container plus dry soil, पाँचवें नंबर पे है वेट ऑफ एम्प्टी कंटेनर, छठवें नंबर पे है weight of water, seven number पे है वेट ऑफ ड्राई soil और आठवें नंबर पे है मॉइस्चर कंटेंट, जो कि हमें चाहिए ग्राफ के लिए। ग्राफ में हमारी दो चीज़ें आती हैं, एक तो ये मॉइस्चर कंटेंट और दूसरा पेनिट्रेशन, जो कि मैं आगे आपको बताऊंगा। तो अब बात करते हैं, ये पेनिट्रेशन आपने टेस्ट किया, आपको मिल गया कि इतना पेनिट्रेशन हुआ। फिर आपने क्या किया, एक कंटेनर लिया, इसमें जैसे एक नंबर कंटेनर लिया है और उसमें सैंपल का और कंटेनर का वेट आया 65.35, ठीक है, और उसको आपने रख दिया ओवन में 24 आवर्स के लिए। 24 आवर्स के लिए जब आपने रखा तो उसके बाद जो वेट आया वो आया 55.31, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ और फिर मैं आपको Calculation बताता हूँ। यहाँ तक तो ये आपको मिल गया 24 घंटे बाद कंटेनर का वेट आपने कर लिया। ये 3 और एक 4 चीज़ें तो आपके पास में थी अवेलेबल। अब आपको वेट ऑफ वाटर निकालना रहता है इस फॉर्मेट में, और ड्राई soil वेट और इसके बाद मॉइस्चर कंटेंट। तो आपको क्या करना है, 65.35 इसको माइनस करना है इस 65.35, इधर लिखता हूँ, शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, यहाँ पे लिखता हूँ 65.35 माइनस 55.31 करके देख लेते हैं कितना आता है। 65.35 माइनस 55.31 तो आ गया 10.4। पानी का वेट कितना आ गया, 10.04। अब निकालना है ड्राई soil का वेट। तो यहाँ पे हमारा ड्राई soil है, कंटेनर भी है, तो कंटेनर का वेट को माइनस कर देंगे, यानी क्या करना पड़ेगा, 55.31 माइनस 21 कितना आता है वो देख लेते हैं।
ये आ गया thirty four point three one, ठीक है। अब इसको अगर मैं हटा दूं तो कैसे निकालेंगे, ये वाटर वेट है और ये है आपका ड्राई soil वेट। यहाँ पे लिखा हुआ है water weight divide by dry soil weight into hundred, तो आपका क्या निकल जाएगा, मॉइस्चर कंटेंट निकल जाएगा। तो यहाँ लिखें तो ten point zero four divide by thirty four point three one into hundred, ठीक है, तो आपका आ जाएगा twenty nine point two six. ये एक जो डिटर्मिनेशन है वो कंप्लीट हो गया। इसी तरीके से आपका सेकंड भी रहेगा, थर्ड भी रहेगा और फोर्थ भी रहेगा। तो दो को मैंने खाली छोड़ा हुआ है कैलकुलेशन के लिए, ताकि आपको ईजिली आपको समझ में आ जाए कि कैसे जो है इसका कैलकुलेशन करते हैं। इसमें भी सेम करेंगे, ये वेट आपने पहले लिया, इसको फिर ओवन ड्राई में रखा तो ये वेट आया, ये कंटेनर का वेट है। तो मैं फटाफट आपको कैलकुलेशन करके बता देता हूँ। Fifty three point four eight minus forty five point three six, ये वाटर का वेट आ गया एट पॉइंट वन टू। इसके बाद में ये हमारा है dry soil weight forty five point three six minus eighteen point nine two, container का वेट माइनस कर दिया तो ये हमारा ड्राई soil का मिट्टी का वेट जो है आ गया। अब इसको क्या करना है, eight point one two divide by छब्बीस पॉइंट चवालीस गुणते, तो ये हमारा आ जाएगा कितना, eight point one two divide twenty six point four four, ये आ गया तीस पॉइंट सेवन वन। इस तरीके से तीसरा भी ट्रायल मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे किया है, करना है, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। इसको भी माइनस करेंगे इससे तो वाटर वेट आ जाएगा fifty three point four seven minus forty five point nine six, ये पानी का वेट आ गया फाइव वन। ये कंटेनर नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, पर आप ये याद रखें कि किसको किससे माइनस करना है। तो सीधा सा फंडा है कि ये वेट soil से अगर आप ड्राई soil माइनस करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, पानी का वेट आ जाएगा। कंटेनर माइनस कर देंगे तो ड्राई soil वेट निकल जाएगा। तो अब इसे ड्राई soil से कंटेनर माइनस कर देते हैं, forty five point nine six minus container weight है बाईस जीरो आठ, तो ये आ गया मिट्टी का वेट।
एट एट। अब मॉइस्चर इसके निकालने के लिए मॉइस्चर कंटेंट seven point five one, seven point five one divide तेईस पॉइंट एट एट इंटू हंड्रेड, तो ये हमारा मॉइस्चर कंटेंट आ जाएगा। कर देते हैं, ये आ गया thirty one point four nine. इस तरीके से इसकी कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं ग्राफ की। तो ग्राफ में क्या है, ये हमारा हो गया पेनिट्रेशन इन एम एम और ये हमारा हो गया मॉइस्चर कंटेंट। इसमें करना क्या रहता है कि हमारा 20 एम एम पे जो है, 20 एम एम पे हमें ग्राफ खींचना रहता है, ठीक है। तो जैसे हमारा ये पेनिट्रेशन है 15, तो 15 हमारा ये हो गया, ठीक है। इसके बाद में कितना मॉइस्चर कंटेंट है, 29.26। तो जो हमारा फॉर्मेट होता है, फॉर्मेट में उस छोटी लाइनें होती, माइनर और मेजर लाइनें होती हैं, तो उसमें से आपको पॉइंट गिनना है कि एक लाइन कितने की देना है आपको। और इस हिसाब से जैसे मैंने यहाँ 26 से लेके 38 तक लिया है, सिर्फ आपको समझाने के लिए, इसमें 29 से लेके 33.53 तक है। तो जैसे ये 15 है तो ये हमारा पेनिट्रेशन हो गया। अब इन दोनों के बीच में हमें लाइन खींचनी है, 29.26 हो गया। तो 30 है ये, 30 के नीचे ये 29 और ये 15, इस तरीके से हमें मार्क कर देना है। इसमें जितने ज़्यादा पॉइंट्स मिल रहे हैं उसको मिला के हमें ग्राफ खींच देना है। और 20 पे जो लाइन सीधे हो रही है वही हमारा जो लिक्विड लिमिट होता है उसी पॉइंट को हमें काउंट करके यहाँ पे लिख देना रहता है कि हमारा एक्चुअल जो वो लिक्विड लिमिट है वो कितना परसेंट आया है। तो इस तरीके से कैलकुलेशन करना आप समझ गए होंगे कि कैसे कैलकुलेशन कर, करते हैं। प्रैक्टिस करेंगे तो सीख जाएंगे, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। और आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। मैं मिलता हूँ किसी अनदर वीडियो के साथ में। और आप मेरे चैनल को अगर पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। माता पिता की सेवा करें, खुश रहें, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।